हम स्वप्न के माध्यम से बताना चाहते हैं कि स्वप्न जो है हमारे भविष्य का यथार्थ दर्शन कराता है। स्वप्न है क्या? जो 24 घंटा हम कृत्य करते हैं वही हमारे स्वप्न में आता है और वह हमको भविष्य का दिशा निर्देशन करता है। तो कुछ ऐसे स्वप्न होते हैं जिनको अगर देखा जाए तो यथार्थ सत्य प्रतीत होते हैं। राजसत्ताएं, राज सम्मान भी वो स्वप्न हमको दिया करती हैं। जैसे जो व्यक्ति स्वप्न में सिंह है, हाथी है, घोड़ा है, श्वेत रंग के बैल से खींचे जा रहे रथ पर सवार होकर के अपने आप को बैठा अगर देखता है या कोई उसको खींच रहा है रथ पर बैठा हुआ देखता है, तो ऐसे व्यक्ति को राज सम्मान की प्राप्ति होती है। अगर कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति के मस्तिष्क को अगर काटता है या काटा हुआ देखता है, अपने मस्तिष्क को कटा हुआ देखता है या किसी क्या के मस्तिष्क को वह काटते हुए अगर देखता है, तो उसको इस तरह के स्वप्न से राजपद की प्राप्ति होती है, राजलक्ष्मी की प्राप्ति होती है। यदि कोई व्यक्ति जीभ में स्वप्न में अपनी जीभ कटी देखता है या काटते हुए देखता है तो मंत्री होता है। अगर मंत्री है तो वह मुख्यमंत्री होता है, अन्य प्रकार के बड़े मंत्री और सदस्य होता है और प्रशासनिक अधिकारी का भी पद, अगर साधारण व्यक्ति है, पढ़ा लिखा है, तो उस व्यक्ति को जो है प्रशासनिक अधिकारी का भी पद प्राप्त होता है। जय।